किसान साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube channel देहाती_किसान_साथी में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में आपसे बात करेंगे आलू की फसल में जो आप यूरिया दे रहे हैं, यानी कि आलू की फसल आपकी एक महीने यानी कि 30 से 35 दिन के आसपास हो चुकी होती है, उस समय आपको पहला खाद दे देना चाहिए। पहले खाद में यूरिया के साथ आपको क्या देना है, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। सबसे पहले किसान भाइयों बात करेंगे आलू की। जब आप सिंचाई कर देते हैं, उसमें पानी लगा देते हैं, उसके बाद खरपतवार बहुत सारे उग आते हैं, उसमें आपको खरपतवार को नष्ट कर देना है। इसके बाद जब आप तीसरा पानी लगाते हैं, उस समय आलू में यूरिया डालने का जो समय होता है वो बहुत नज़दीक होता है, उस समय आपको पहला यूरिया खाद दे देना चाहिए। यूरिया खाद में किसान भाइयों यूरिया का काम होता है पौधे का वनस्पतिक विकास करना, पौधे की ग्रोथ और जो विकास है अच्छे से होता है। और उसके साथ आपको मिलाना है यहाँ पर जिंक। जिंक या तो आप 21% वाली लीजिए या 33% वाली ले सकते हैं। तो इसमें आप किसान भाइयों आप मोनो_जिंक ले सकते हैं, तलवार जिंक आती है वो भी ले सकते हैं। तो अगर जिंक की मात्रा की बात करें तो आधा किलो प्रति बीघा के हिसाब से आप जिंक यहाँ पर यूरिया मिला करके अपने आलू की फसल में दे सकते हैं, जिससे आलू की जो ग्रोथ होगी, आलू के जो विकास होगा, जो उसमें आप देखते होंगे आलू का जो तना है काफ़ी मोटा बनेगा। जब तना मोटा बनेगा तो नीचे के जो ट्यूबर्स, जो कंचे के आकार के आलू ट्यूबर्स बनेंगे, वो भी हमारे मोटे होंगे और वहाँ पर जो उसकी संख्या है वो भी ज़्यादा होगी, तो जिससे आलू की जो पैदावार है वो भी किसान भाइयों अच्छी मिलेगी। सबसे पहले किसान भाइयों बात करेंगे, जब आलू की फसल हमारी एक महीने के आसपास यानी कि 30 से 35 दिन के आसपास हो चुकी होती है, उस समय आप देखते होंगे हमारे पूरे खेत में एकदम हरियाली देखने को मिलती है, पूरा खेत एकदम से हरा भरा हो जाता है। और आपको बता दें, जब यूरिया आप डालना चाहिए तो आप वहाँ पर पानी के पहले दे सकते हैं या फिर पानी के लगाने के बाद भी दे सकते हैं। जब पैर वहाँ पर रखने वाला हो जाए, मिट्टी ज़्यादा ना दबे, उस समय आप वहाँ पर यूरिया खाद दे सकते हैं। जिंक की मात्रा जो है आपको अच्छी प्रकार से मिला करके अपनी आलू की फसल में देंगे तो उससे अच्छी पैदावार मिलेगी, अच्छे से ग्रोथ होगी। आप कभी-कभी देखते हैं आलू की जो वहाँ पर ग्रोथ है बहुत कम हुई होती है और आलू की बुआई का टाइम भी काफ़ी समय हो जाता है, लेकिन आलू जितना विकास अच्छे प्रकार से करना चाहिए वो नहीं किया होता है। उस समय आलू में जो हमारा ट्यूबर्स बनेंगे, जो हमारी वहाँ पर संख्या हो भी, वो भी कम होती है, जिससे नाइट्रोजन का काम किसान भाइयों पौधे की हाइट को बढ़ाना और वहाँ पर पौधे की जो वनस्पति की जो विकास होता है, प्राइमरी स्टेज होता है, वो अच्छे से काम करता है। तो यूरिया आपको किसानों में लेना है यहाँ पर लगभग 35 से 40 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया ले सकते हैं और जिंक वहाँ पर आधा किलो प्रति बीघा के हिसाब से आप जिंक ले सकते हैं। अच्छे प्रकार मिला करके आलू की फसल में दे देंगे, अच्छे प्रकार से वहाँ पर आपको विकास होगा, पौधे हमारे स्वस्थ हरे भरे बने रहेंगे, जिससे वहाँ पर जो पैदावार होगी अच्छी मिलेगी। तो किसी प्रकार की जानकारी आपको लेना है नीचे कमेंट कीजिए और जो भी किसान चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को शेयर कीजिए। तो आप भी बता सकते हैं आपने किस क्षेत्र में आलू की बुआई हुई है और आपके क्षेत्र में आलू की जो बुआई है उसका जो अंकुरण है वह कैसा है, नीचे कमेंट में ज़रूर बताएँ। मिलेंगे अगली वीडियो में। नमस्कार।